दूध ये रखता है आपकी सेहत का दिया क्योंकि इसमें है वो सारे तत्व जिनसे आपका शरीर, मस्तिश्क और मिजाज रही, स्वस्त, तंदूस्त और ताजा क्या ये अश्चर्य की बात है कि दूध को श्वेत अम्रित भी कहा जाता है? इसी श्वेत अम्रित के उपादन और विक्री में अपनी एक अलग पहचान बनाई है पारस दूध पारस दूध विक्रेताओं की दुनिया में ये एक ऐसा नाम है जो आज गुणवत्ता और भरोसे का प्रतीत बन गया है पारस दूध का सफर श्री वेद राम जी ने सन 1960 में एक लगू दूध टेरी इकाई के रूप में शुरू किया था जब मात्र साथ लिटर दूध का उतपादन होता था आज रोजाना बीस लाख लिटर दूध का उतपादन होता है आज एक छोटी सी देरी ने छे प्लांट्स का विशाल रूप ले लिया है ये सभी प्लांट्स आयसो प्रमाणित हैं ये सफर मुम्किन हुआ सिर्फ एक मंत्र के कारण गुणवत्ता के प्रती एक अटल प्रती बधता चलिए, आज आपको दिखाते हैं कि पारस दूध को सभी माईनों में स्वच, निर्मल और स्वादिष्ट कैसे बनाता है साहिब अभाद के नज़दी के एक गाम में जर्षी गायों का ये जमाम एक आम दृष्ष है इन पशूओं की देख लेख पारस के पशू विशशग्यों द्वारा की जाती है जिससे इनकी सेहत और दूध उतपादन की शक्ती अधिक्तम रहती है एक आम कैटल शेड यानि पशूओं को पालने की जगह से हट कर इन जगहों पर साफ सफाई आँखों के सामने देखने को मिलती है सफाई सिर्फ जगह की ही नहीं, बलकि इन गायों को दोहने वाले किसानों और यहां इस्तिमाल होने वाले बरतनों में भी देखी जा सकती है आप तक साफ स्वच दूध पहुचाने का यह मानो एक पहला पड़ाव है यहां इस बात को दोहराना होगा कि पारस सिर्फ उनहीं किसानों से दूध लेता है जो उनके स्ट्रिक्ट हाईजीन स्टैंडर्ड्स यानि स्वच्छता के कड़े नियमों का पालं करते हूँ हर सुभा आसपास के कई गावों से किसान पारस के हरीब 2000 से भी ज्यादा विलेज लेवल यानि गाम स्टर के कलेक्शन और चिलिंग सेंटर्स में दूध पहुचाते हैं पारस सभी वर्ग के किसानों को प्रोचसाहित करता है वो चाहे मात्र 10 लिटर लाने वाला साइकल पर चला आता छोटा किसान हो या फिर 100 से 500 लिटर दूध लाने वाला बड़ा किसान हो पारस की गुणवत्ता जांच की प्रक्रियाईं यानि क्वालिटी चेक्स यहीं से शुरू हो जाती हैं सबसे पहले दूध में बसा यानि फैट और सॉलिड नॉट फैट या SNF की मात्रा का पता लगाया जाता है और क्योंकि इस पूरी प्रक्रिया में 5-7 मिनट से ज्यादा समय नहीं लगता किसानों के सामने ही ये जांच की जाती है ताकि उन्हें अपने दूध की क्वालिटी का वहीं पता चल जाए दूध में पानी की मिलावट को प्रोचसाहन न मिले इस बात को सुनिश्चित करने के लिए उन किसानों को ज्यादा दाम दिया जाता है जिनके दूध में फैट और SNF की मात्रा अधिक हो चिलिंग सेंटर्स में एकत्रित हुए दूध को 5 डिग्री सेल्सियस पर रखा जाता है यहां से दूध को प्लांट्स में भेजा जाता है प्लांट्स तक पहुँचने के दौरान दूध को स्टेनलेस स्टील टैंकर्स में उसी 5 डिग्री सेल्सियस पर रखा जाता है प्लांट्स में पहुचने के बाद इस दूद की गुणवत्ता की पुनेह जांच की जाती है। स्वच्छता गस्तर हमेशा कायम रहे यही पारस दूद की सफलता का राज है। इन सभी प्रक्रियाओं से निकल कर दूद दो उतपादों में तयार किया जाता है। एक टेट्रा पैक और दूसरा पॉली पैक में। टेट्रा पैक में बंद करने से पहले दूद को एक सो चालीस डिगरी सेल्सियस तक दो से चार सेकंड के लिए गर्म किया जाता है। और उसके तुरंत बाद 20 डिगरी सेल्सियस पर ठंडा किया जाता है। टेट्रा पैक में दूद बंद होने के बाद भी गुणमत्ता की जाच जारी रहती है। रैंडम चेक्स यानि कन्वेर बेल्ट से किसी भी पैकेट को निकाल कर उसका परीक्षण किया जाता है। इस परीक्षण से ये सुनिश्चित किया जाता है कि दूद गुणमत्ता के हर माप दंड में खरा है। बारीकी से जाच करने के बाद इन पैकेट्स को बाजार में भेजा जाता है। यहां ये बताना जरूरी है कि टेट्रा पैक में बंद दूद चार महीने तक खराब नहीं होता। दूसरी पैकेजिंग है पॉली पैक। पॉली बैक्स में दूद बंद करने की प्रक्रिया अत्यादुनिक उपकरणों द्वारा की जाती है। यहां पर भी दूद को बिना हाथ से चुए पॉली बैक्स में बंद किया जाता है। दूद का पस्चराइजेशन और स्टैंडर्डाइजेशन किया जाता है। जिससे दूद को 72 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करने के बाद इसे तुरंत 5 डिग्री सेल्सियस पर ठंडा किया जाता है। पारस उत्तर भारत में एक मात्र ऐसा दूद है जिसकी प्रोसेसिंग में बैक्टोफ फ्यूजिंग नामा के प्रक्रिया इस्तिमाल की जाती है। इस प्रक्रिया से दूद में किसी भी हानी कारक की डाणों के होने की आशंका पूरी तरह से खत्म हो जाती है। दूद को पांच डिग्री सेल्सियस पर ठंडा करके इसी तापमान पर बाजार में भेज दिया जाता है ताके दूद की ताजगी बरकरार रहे पॉली बैग्स में दूद, फुल क्रीम, टोन्ड और डबल टोन्ड के रूप में उपलब्ध है इसके अलाबा पारस तूद, पारस मिल्क पॉइंट पर भी उपलब्ध है इसे हम PMP कहते हैं ये आटोमाटिक वेंडिंग मशीन है और इसके द्वारा हमें पारस का होमोजनाइजड टोन्ड दूद मिलता है रात के अंधेरे में ही पारस दूद बाजार में वितरण के लिए भेज दिया जाता है ताके पारस के उपभुकताओं यानि आपको सुभा सुभा ताजा, शुद्ध और स्वादिश्ट दूद मिले पारस गुणमत्ता का प्रतीक है इसी गुणमत्ता के चलते पारस को ISO 9001 से प्रमानित भी किया गया है दूद के अलावा इनके उत्पादनों में और दूद के उत्पाद जैसे देसी घी, दही, पनीर, लस्सी और पीजा चीज शामिल है इसके अलावा पारस, मिनरल वाटर और सोडा भी बनाते हैं पारस का दानेदार देसी घी 500 ग्राम, एक किलो और पांच किलो के टेट्रा, टिन और पॉनी जार की पैकिंग में उपलब्ध है आपको पारस का ताजा और मीठा दही 200 और 400 ग्राम की एर टाइट पैकिंग में मिलता है पनीर 200 ग्राम के पैक में उपलब्ध है जैसा कि आप सभी जानते हैं पारस, दिल्ली और आसपास के क्षित्रों में दूसरा सबसे बड़ा दूद विकरेता है जो खरीब धाई लाक लिटर दूद का वितरन करता है यहां रोजाना करीब 20 लाक लिटर दूद और उससे बने उतपादों का उतपादन होता है जिसमें 6 लाक लिटर दूद एडिबल ग्रेट कसीन में कनवर्ट किया जाता है और 6 लाक लिटर दूद एसमपी डेरी मिक्स आदी में पारस बरसों से शुद्धता पर कायम रहके आज इस देश के लाखों करोणों लोगों के लिए ये नाम शुद्धता की पहचान और गुनमत्ता का परियाह बन गया है